बायो जोग्रफी में आज हम पादपों का पारिस्थितिकी वर्गी करन एकोलोजिकल क्लासिफिकेशन और प्लांट्स का अध्यन करेंगे प्लांट्स का एकोलोजिकल क्लासिफिकेशन भुगोल के विद्यार्थियों के लिए अत्यतिक महत्वपोन है क्योंकि इसके अंतरगत वनस्पति की उत्पति एवं उसका भोगोलिक कारकों से संबंद ग्याद किया ज़ता है एक विशेश भोगोलिक परियावरण में विशेश परकार की वनस्पति उत्पन होती है भोगोलिक दसाओं के अंतरगत धरातली दसाओं मिट्टी की प्रकरती जल्वाईव की दसाओं आदी मुख्य होती है जो कि एक विशेश स्थान पर एक निश्चित परकार की वनस्पति उत्पन करने में साहिक होते हैं या अपने महत्वपून रोल अदा करते हैं अते भोगोलिक कारक वनस्पति किसी स्थान के परियावरन निर्माण में एक दूसरे के पूरक है किसी चेत्र विशेश में वनस्पति से मृदा का निर्माण होता है वह निश्चित मिट्टी में या मृदा में एक विशेश परकार की वनस्पति पैदा होती है एक्जाम्पल के लिए अपन बता सकते हैं साइबेरिया के माच्छादित प्रदेशों में कौन धारियों दुआरा पोर्ट जोल मृदा का निर्मान होता है पोर्ट जोल मिट्टी में ही कौन धारिय वनस्पती उगती है इसी प्रकास्टेपि घास के मैदार चर्नोजम मृदा में ही पाई जाते हैं भुमदे रेखिवन लेटे राइट मृदा में उगते हैं इस सपस्ठ है कि पोधूं का पारिस्थित की वर्गी करन भुगोल में एक वह विचार धारा है जिसमें की मानविये और परियावरणिये तत्वों के अंतर संबंदों का ध्यन किया जाता है एवर उनके संबंदों की व्याख्या की जाती है इस तरह के वर्गी करन में पादपूंग जन्तों के विशेश अंधर्व में पारिस्थतिक जलवायु का ध्यन भुगोल वेता के लिए विशेश मैत्वपन वाउपयोगी है एता भुगोलिक पृस्तितिवा वनस्पती का आपस में गहरा संबंध है अरस्तु के सिसे थियो फ्रेस्टस ने अपने पुस्तक एन इंक्वारी इंटू प्लांट्स में पांसो पोदू का बंदन किया और उनके अक्रतिव बनावट के अधार पर तीन भागों में उनने विभाजित किया वरक्ष, जाडियां और साक्मी यानि ट्रीज, सर्ब्स और हर्ब्स हाइट की हिसाब से उन्होंने जैसे कि ट्रीज जो हैं उनके उचाई 10 फिट से अधिक होती है सर्ब्स जो हैं जाडियां जो हैं उनके चाई 3 फिट से 10 फिट तक होती है और हर्ब्स उनके उचाई तीन फिट से कम होती है थियो फ्रेस्टरस ने ही पोधु को उनके पिरियड ओफ ग्रोथ के आधार पर भी वर्गी कृत किया और इस आधार पर उन्होंने इसे तीन भागों में बाटा एक वर्सी, दुई वर्सी और बहु वर्सी है इनके नाम से ये पन को पता जल रहे है एक वर्सी है मतलब पिरियड ओफ ग्रोथ के आधार पर बाटा है प्रदिकाल के आधार पर एक वर्सी है मतलब जिन पाद्मों का संपूर्ण जिवन चक्र एक वर्स के अंतराल में ही स्माप्त हो जाता है वे पादप इस त्रेणी में आते हैं जैसे बन फरसल बोते हैं गेहूं, चावल, बाजराद, अधी द्वी वर्सी है मतलब इस त्रेणी के पादपों का जीवन चक्र एक वर्से अधी किन्तु दो वर्से कम की समयावदी में पोर्ण हो जाता है इसमें अपन का पास और गन्ना का एक्जामपल दे सकते हैं बहु वर्सी है इनका जीवन चक्र दो वर्सों से अधीका होता है जैसे अपने पेड आप बता सकते हो आप नीम का पेड बता सकते हो आप पीपल का पेड बता सकते हो आप आम का पेड बता सकते हो यानि जिनका जिवन चकर दो वर से अधिक्का होता है अब आता है जलवायू के आधार पर पारिस्तिति की वर्गीगरण किसी स्थान की जलवायू प्रकास, तापकरम, जल, हवा, वायू, मंडल के अधरता आधिततों से निर्मित होती है ये जलवायू के कारक उस स्थान में से इसकी वनस्पति के प्रकार को प्रभावित करते है एता है वहाँ पर पाई जाने वाले जलवायू के आधार पर पोधूं का वर्गीगरण किया जा सकता है पहला है जैसे लाइट के आधार पर जलवायू जो कारक हैं उनमें लाइट पोदू के लिए तेन भट्वेपुन है और इसका मुखिस त्रोत कै है सूरिय जहां से प्रकास उज्जा विद्यू चंबक के तरंगों के रूप में एक निश्चित वेग से चल कर सोर मंडल से विक्रित होती हुई तरंगों के रूप म प्रत्वी बर आती है और इस सूरिय प्रकास के उपस्तिते में ही हरे पेड़ बोधे प्रकास अंसलेशन के किरिया दौरा बना बोजन बनाते हैं अनेक फीजियोलोजिकल प्रोसेस जैसे प्रकास अंसलेशन है वास्पो सर्जन है बी जंखुन है पादब गती वे दिप्ति काल फोटो पीरियड में परतेक्स रूप से तथा अवसोसन स्वसन के रिया प्लांट हार्मोन्स और उनकी ग्रोथ में ऐ परतेक्स रूप से लाइट का मेत्व है प्रकास जो है वो जाती तथा संगठन और वनस्पती के विकास वविस्तार को नियंत्रित करने में भी अपन अव्सिता मुख रोल अदा करता गहिए पत्तियों परड़ने वाले प्रकास में से किविल प्रती सथा की प्रकास अनसलेशन वह पौधु के निक्रियाओं में उप्योग में आता है से विकेड उर्जा ताप में परिवर्तित हो जाता है यानि प्रकास जो है जो नेचुरल में सन लाइट मिलती है वो पोधु के लिए अथेनत आउशिक है प्रकास की तीवर्ता उसके अधि वेद्धिशा पोधे को प्रभावित करते हैं और प्रकास की तीवर्ता कवाया मंडल के ताब करम और आदर्था सेच सिदा संबंध है आप एक शीक आदर्था जैसे जैसे प आपकरम बढ़ता है और आप एक्षिक अधरता में गिरावट आती है। सूरिय की प्रकासी उर्जा का अधिकांस भाग वायमंडली जैसे नाइट्रोजन और ओक्सिजन असोशित कर कुछ ही मातरा विकृत करती है। उचाई वाले स्थानों जैसे परवतों पर प्रकास ये तिवरता अधिक होती है। जैसे जैसे समुदर तल से उचाई की और बढ़ते हैं, वैसे वैसे हवा की सगंता कम होती जाती है, तह वायू की स्वच्छव पतली बरत रह जाती है। वर्षा रितों में तो बादलिक दियुस में सुर्य प्रकास की तिवरता और कम हो जाती है। प्रकास जो स्वच्छ वातावन किसमें जादा तिवरता से प्रत्वी पर आता है, उसे डारेक्ट सनलाइट। विस्वच्छ प्रकास में प्रकास की मात्रा केवल 10 से 15 परतिसत ही होती है, इसके विप्रित प्रतेक्ष प्रकास में 100 परतिसत मात्रा होती है। प्रत्वी के विश्वत रेखे भाग पर पढ़ने वाले सुर्य के प्रकास में अधिक तिवर्ता वा प्रतेक सुर्य प्रकास की मात्रा अधिक होती है इसके विप्री जैसे जैसे दक्षणी वा उत्तरी धुरों के और बढ़ते हैं वैसे वैसे विश्रित प्रकास की मात्रा में अधिकता वे प्रकास कीतिवरता में कमी आती जाती है और जिन स्थानों पर वायू मंडल में प्रदुशन पाया जाता है वहां भी प्रकास कीतिवरता है वो कम हो जाती है जो वहाँ pollutants पाई जाते हैं उनके कारण अध्योगिक सहरों के आसपास जो pollution होता है उसकी वज़े से 90% तक की प्रकासकितिवर्था में कमी आ जाती है और वाई मंडल में पाई जाने वाले नमीत थवास्प का भी प्रकासकितिवर्था पर प्रभाव पढ़ता है किसी भी जो dense forest होता है उसमें अधिकांज प्रकासितिवर्था का वसोचन वरक्षों का स्तर कर लेता है क्योंकि वनों में सबसे अधिक मुचाई पर साखा हूँ पत्यों की इस्तार के कारण प्रकास के लिए औरोधक स्तर बना देते हैं वरक्षों की प्रकासाद का मुचाई के इन्य वरक्ष जाडियां, साके पोदी, ब्राइफाइट, टेरिडुफाइट, सेवाल, इत्यादिक की लेर या स्तर रहता है इस प्रकार वनों में वनस्पती के अलग-अलग स्तर पाई जाते हैं और जैसे जैसे स्तर जाई में छोटा होता जाता है, वैसे वैसे उन्हें कम तीवर्ता का प्रकास प्राप्त होता है वन के धरातर पर पहुंचने वाले प्रकास की तीवर्ता नगणने मातर होती है जल्य वनस्पती को कम तीवर्ता का प्रकास प्राप्त होता है सूर्य प्रकास जल पर पढ़ते हैं उसका दिखांस भाग जल की सतय प्रावर्तित हो जाता है कुछ तैरने वाले मनस पढ़ते हैं और जल का उप्रिस्तर अवसोसित कर लेता है प्रकास अवधी के अधार पर तीन स्रेणियों में पोधों को बाटा जा सकता है पहला है दिर्ग प्रकास ये पोधी फिर है अल्प प्रकास ये पोधी और फिर है प्रकास ए प्रभावी पोधी इसे पोदि आग दिप्तिकाल से अधिक अभधी लगबग 14 घंडे के परकास कोदिया है निर्नायक दिप्तिकाल क्या है? पुष्प निर्मान किरिया में जब पोदे को एक निश्चित समय अवधी प्रकास दिया जाए तथा उस समय अवधी परिसर में पुष्प बन जाए तो उसे निर्नायक दिप्तिकाल कहते है अल्प प्रकास ये पोदे क्या होते हैं जिने निर्नाएक दिप्तिकाल से कम अवधी के प्रकास के अवशिक्ता होती है फिर प्रकास ये प्रभावी पोदे इनमें दिप्तिकाल का कोई प्रभाव नहीं होता उनको प्रकास ये प्रभावी पोदे कहते हैं जैसे दिर्ग प्रकास ये बों अलुल, आलु, पालक आदी को बता सकते हैं, अल्ग प्रकास ये में तंबाकू दंड़ हे लिया आधी को करते हैं प्रकास ये नीचिक कि इकbig आत्रुकर्चना तथा उनकी फीजियोलोजी पर भी प्रभाः होता है जो फोधे कम प्रकास या छाया में उखते हैं उन्हें छाया तापी पोदे करते हैं किन्तु अनेल पोदे अधिक्तम प्रकास में वर्दी करते हैं उन्हें सूरिय तापी करते हैं कुछ सूरिय तापी ऐसे भी होते हैं जो कि प्रकास में अत्यतिक वर्दी करते हैं लेकिन उन्हें चाया में भी सामाने रूप से उगाया जा सकता है ऐसे पात्मों को विकल्पी चायतापी कहते हैं इसी प्रकार जिन पोदूं की अत्यधिक व्रद्धी है तो चाया या मन प्रकास क्या शेकता होती है किन्तू उन्हें अधीक प्रकास में व्योगाया जा सकता है ऐसे पोदु को विकल्पी सूर्य तापी कहते हैं तो विकल्पी चाहतापी और विकल्पी सूर्य तापी इन में सूर्य मुखी, सालमेले बेरिका, पोपुलस सिलेटा, सोरिया, रोबस्टा, इत्यादी, समाने सुरियता भी पोदे हैं और एबीज, टेक्सस, जाइलिया, समाने छाया भी पोदे हैं